डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। क्या N C D R C ने यह अभिनिर्धारित करते हुए आक्षेपित आदेश पारित करने में न्यायसंगत ठहराया कि प्रत्यर्थी बीमा कंपनी पोत के डूबने के कारण हुए नुकसान के लिए अपीलार्थी को प्रतिपूर्ति करने के लिए किसी संविदात्मक या कानूनी दायित्व के तहत नहीं थी कॉमा क्योंकि श्रेणी प्रमाणपत्र अपीलार्थी द्वारा पोत को हुए नुकसान के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी को छिपाकर कॉमा श्रेणीकरण समिति से प्राप्त किया गया था। स्टॉप। उपभोक्ता संरक्षण समुद्री पतवार बीमा पॉलिसी प्रमाणपत्र जारी करने से पहले वर्गीकरण समिति को नुकसान दोषों की गैर सूचना देना कॉमा श्रेणी प्रमाणपत्र यदि अमान्य हो जाता है कॉमा हालांकि पहले जारी किया गया है, क्या मालिक को इस पहलू को सूचित करना है या क्या बीमाकर्ता द्वारा सत्यापन की आवश्यकता है। स्टॉप। वारंटी श्रेणी कॉमा यदि उल्लंघन किया जाता है। स्टॉप। पैरा। तत्काल मामले में कॉमा तत्काल पॉलिसी से पहले कॉमा पोत को नौ ग्यारह दो हज़ार पाँच से आठ ग्यारह दो हज़ार छः की अवधि के लिए एक पॉलिसी के तहत कवर किया गया था। पहले की बीमा पॉलिसी के अस्तित्व के दौरान कॉमा इंजन क्रैंकशाफ्ट और कनेक्टिंग रॉड को नुकसान हुआ था और प्रतिस्थापन की सिफ़ारिश पर कॉमा बीमाकर्ता प्रतिवादी ने उस उद्देश्य के लिए राशि की प्रतिपूर्ति की थी। स्टॉप। हालांकि मरम्मत के साथ तत्काल यात्रा बीमाकर्ता के संज्ञान में लाई गई थी कॉमा प्रतिस्थापन नियत समय में किया जाना था। स्टॉप। अपीलार्थी द्वारा रिकॉर्ड पर कोई सामग्री नहीं लाई गई थी कॉमा जो यह इंगित करने के लिए कि इंजन क्रैंकशाफ्ट को नुकसान हुआ था जिसे बदलने की आवश्यकता थी और जिसके कारण भुगतान प्राप्त किया गया था स्टॉप पैरा। इसके बाद इस बात का आकलन किया जाता कि क्या उस परिस्थिति में भी जहां प्रतिस्थापन नहीं किया गया था कॉमा क्या मरम्मत की गई थी जो पोत की समुद्री योग्यता को प्रमाणित करने के लिए पर्याप्त थी स्टॉप। इस बात से अवगत होने पर कॉमा वर्ग प्रमाणपत्र जारी करने के लिए एक सूचित निर्णय लिया जाना था स्टॉप। यह जांचने की पूरी ज़िम्मेदारी बीमाकर्ता पर नहीं हो सकती है कि क्या बाद में प्राप्त राशि का उपयोग करके इंजन को बदल दिया गया था स्टॉप। ऐसी स्थिति में जब प्रतिस्थापन कॉमा वास्तव में नहीं किया गया था कॉमा तो इसे वर्गीकरण सोसाइटी के संज्ञान में लाने की ज़िम्मेदारी पूरी तरह से अपीलार्थी पर थी और उस स्थिति में जब वर्ग प्रमाणपत्र जारी किया गया था कॉमा तो वास्तव में अपीलार्थी द्वारा वारंटी वर्ग का उल्लंघन किया गया था स्टॉप पैरा। यदि आवश्यकता का पालन नहीं किया जाता है कॉमा तो बीमाकर्ता को वारंटी के उल्लंघन की तारीख से दायित्व से मुक्त कर दिया जाता है कॉमा लेकिन उस तारीख से पहले किए गए किसी भी दायित्व के प्रति पूर्वाग्रह के बिना स्टॉप। एक समय नीति में कॉमा इस बात की कोई निहित वारंटी नहीं है कि जहाज़ किसी भी स्तर पर समुद्र योग्य होगा कॉमा लेकिन जहां बीमित व्यक्ति की गोपनीयता के साथ कॉमा जहाज़ को अयोग्य स्थिति में समुद्र में भेजा जाता है कॉमा बीमाकर्ता किसी भी नुकसान के लिए उत्तरदायी नहीं है जो अयोग्य होने के कारण होता है स्टॉप। वारंटी की आवश्यकता को देखते हुए कॉमा बीमित व्यक्ति से उम्मीद की जाती है कि वह इस तरह के श्रेणी प्रमाणपत्र जारी करने से पहले वर्गीकरण प्रमाणपत्र समिति के ध्यान में कमियों या दोषों को लाएगा कॉमा क्योंकि बीमाकर्ता द्वारा प्रदान किया जाने वाला बीमा कवरेज ऐसे श्रेणी प्रमाणपत्र पर आधारित है कॉमा जिसे वर्गीकरण प्रमाणपत्र समिति द्वारा जारी किया गया माना जाता है कॉमा जिसमें सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए दोषों को उनके ध्यान में लाया गया है स्टॉप पैरा। वर्गीकरण सोसाइटी इस संबंध में सर्वेक्षणकर्ता ने वर्गीकरण सोसाइटी से अपने द्वारा की गई पूछताछ का उल्लेख किया और संकेत दिया कि वर्गीकरण सोसाइटी का प्रतिनिधित्व करने वाले व्यक्तियों ने कहा कि उक्त अवज्ञाओं को उनके संज्ञान में नहीं लाया गया था कॉमा हालांकि यह तर्क दिया गया था कि सर्वेक्षणकर्ता की रिपोर्ट में इस तरह के संकेत पर भरोसा नहीं किया जा सकता है कॉमा अपीलार्थी की ओर से यह इंगित करने के लिए कोई सामग्री नहीं है कि उन्होंने वर्गीकरण सोसाइटी को सूचित किया था स्टॉप।